हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल Shara's Tutorial पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं क्लास नाइन के बच्चों के लिए वैचित्र्यमय असम का पहला लेसन आहोम का क्वेश्चन आंसर लेकर के आई हूँ। इस वीडियो में मैं आहोम का क्वेश्चन आंसर आप लोगों को प्रोवाइड करूँगी और इससे पहले मैंने और भी प्रीवियस ईयर आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं ऑलरेडी, यानी कि पूरा का पूरा कोर्स ही आप लोगों का कंप्लीट है एम आई एल हिंदी और वैचित्र्यमय असम का। सो प्लीज़ प्रीवियस वीडियोस को भी देखिए और जो लोग चैनल से नए जुड़े हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आहोम से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर। यहाँ पे देखिए जो जिन लोगों के पास बुक नहीं है उन लोगों के लिए मैंने क्वेश्चंस यहाँ पे दे दिया है, सो आप लोग स्क्रीनशॉट कर सकते हो, ठीक है। फिर हम लोग आंसर की तरफ जाएंगे। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, आहोम लोग पहले किस जाति के थे, ठीक है। तो आहोम लोग पहले ताई जाति के थे। Then next question है, आहोम लोगों का मूल निवास स्थान कहाँ है? तो आहोम लोगों का मूल निवास स्थान चीन देश के दक्षिण पश्चिम अंचल, वर्तमान यूनान के मुंगमाओ राज्य में था, ठीक है। इसके बाद क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, आहोम लोगों ने कितने सालों तक असम पर शासन किया? तो आहोम लोगों ने 600 सालों तक असम पर शासन किया, ठीक है। Then next question, आहोम लोगों की मूल भाषा क्या थी? आहोम लोगों की मूल भाषा ताई या शान थी, ठीक है। Then next question है, आहोम लोगों के कुछ उत्सवों के नाम लिखो। तो आहोम लोगों के कुछ प्रमुख उत्सव है मे दाम मे फी, उम्फा, साइफा, रिखम, जासी, जासिंगफा, लाई लोंग खाम आदि, ठीक है। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, संक्षेप में टिप्पणी लिखो, ठीक है। शॉर्ट नोट्स लिखना है आप लोगों को। यहाँ पे पहला देखिए लाचित बरफुकन के बारे में शॉर्ट नोट दिया है, तो इनके बारे में देखते हैं। असम के इतिहास में देश प्रेमी वीर के तौर पर विशेष रूप से लाचित बरफुकन, बरफुकन का नाम लिया जाता है। लाचित बरफुकन का जन्म 1612 ईस्वी में हुआ था। उनके पिता का नाम मोमाई तामुली बरुआ था। बचपन से ही लाचित अत्यंत साहसी थे। ईमानदारी और स्पष्टवादिता उनकी खासियत थी, ठीक है। 20 अगस्त सोलह सौ सड़सठ को आहोम मुगल के बीच युद्ध की शुरुआत हुई। इस युद्ध में लाचित बरफुकन ने सेनापति के तौर पर भाग लिया था और आहोम की जीत हुई थी, ठीक है। आमीन गांव के पास एक दुर्ग बनाने का दायित्व लाचित बरफुकन ने अपने मामा को दिया था। मामा की लापरवाही की वजह से दुर्ग के निर्माण का काम अधूरा रहने पर लाचित क्रोधित हो उठे और तलवार निकालकर एक ही झटके में मामा का सिर काट कर बोले, देश से बढ़कर मामा नहीं होता, ठीक है। आहोम और मुगल के बीच अंतिम लड़ाई मार्च सोलह सौ इकहत्तर में हुआ था। इस युद्ध में लाचित बीमार थे, इसके बावजूद उन्होंने युद्ध में भाग लिया और सैनिकों का आत्मविश्वास बढ़ाया। असमिया सैनिकों ने मुगलों को मुगलों को पांडु तक खदेड़ दिया और युद्ध में असमिया सेना की भारी जीत हुई। इस युद्ध को सरायघाट युद्ध के नाम से जाना जाता है। सरायघाट युद्ध के कुछ दिनों के बाद गुवाहाटी में लाचित बरफुकन की मृत्यु हो गई। इस देश प्रेमी वीर की तुलना किसी से नहीं की जा सकती, ठीक है। सो इतना आप लोगों का क्या है लाचित बरफुकन के बारे में है, ठीक है। इसमें भी अगर आप लोगों को शॉर्ट करना है तो आप कुछ लाइंस को हटा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरा है असम के प्रथम शब्दकोश प्रणेता टेंगाई मोहन, ठीक है। पंडित टेंगाई मोहन का जन्म सन सत्रह सौ पंद्रह में चराईदेव के महंग माई माईसेव परिवार के तकनवरी के घर में हुआ था, ठीक है। आहोम शासन के अंतिम हिस्से में जागरूक और बुद्धिजीवी लोगों को संकट का सामना कर करना पड़ रहा था। इसकी वजह थी आहोम दरबार में विभिन्न कारणों से आहोम भाषा की जगह असमिया भाषा का प्रचलन बढ़ता जा रहा था। दूसरी तरफ आहोम भाषा धीरे धीरे उपेक्षित होने लगी थी, मतलब आहोम भाषा को लोग नापसंद करने लगे थे, आहोम भाषा में लोग बातें करना बंद कर दिए थे धीरे धीरे, ठीक है। ऐसी हालत में जागरूक बुद्धिजीवी अहोम लोग चिंतित हो गए कि कहीं एक समय भाषा पूरी तरह लुप्त ना हो जाए, ठीक है। इसी कारण भविष्य की पीढ़ी आहोम भाषा सीख सके, इसके लिए टेंगाई महन ने शब्दकोश रचने का काम हाथ में लिया। सन उन्नीस सौ पंचानवे में गौरीनाथ सिंह के शासनकाल के अंतिम हिस्से में उन्होंने बर काकौत हूँ मूंग पूथी नामक शब्दकोश की रचना की। इसमें प्रत्येक अहोम शब्द के सामने संभावित असमिया अर्थ दिए गए हैं। टेंगाई महन को असम का प्रथम शब्दकोश प्रणेता माना जाता है, ठीक है। अहोम भाषा की पुस्तकों का अनुवाद करने के लिए अंग्रेज अधिकारी भी उनको विदेश ले गए थे। इस महान शब्दकोशकार का देहांत 1825 में डिब्रूगढ़ जिले के खुवांग में हुआ था, ठीक है। सो ये था आप लोगों का दो शॉर्ट नोट। इसके अलावा और भी क्वेश्चन है शॉर्ट नोट का, जैसे कि सती जयमती टेंग, इसके बाद है देवधाई फुकन, पद्मनाथ गोहाई बरुआ। अगर उन सब का भी आपको शॉर्ट नोट चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कीजिए, कमेंट कीजिएगा और चैनल के साथ बने रहिए और कुछ भी हेल्प चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।